Hi friends, welcome to Priya's DIY channel और मैं हूं प्रिया। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक ऐसी हेयर ट्रीटमेंट जो बच्चों के बालों को बढ़ाने में बहुत ही असरदार साबित हुई है। ये नुस्खा आजमाया हुआ है और मेरे हिसाब से ये उन बच्चों के बाल बढ़ाने में काफ़ी मदद करेगा जिन बच्चों के बाल जन्म से ही काफ़ी हल्के होते हैं। इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ करेंगे वो ज़्यादातर बच्चों के लिए सेफ़ है, बट फिर भी अगर आपके बच्चे को इसमें यूज़ की हुई कोई भी चीज़ से एलर्जी हो तो उस स्टेप को स्किप करके आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं इस वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले
सब्सक्राइब कीजिए Priya's DIY channel को और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए मेरे फ्यूचर वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है।
इस ऑयल को बनाने में सबसे पहले हमें चाहिए दो चम्मच चावल। आप किसी भी तरह के चावल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे आपने साफ पानी से दो से तीन बार धोकर एक कपड़े पर इस तरह से फैलाकर कुछ घंटों तक कम्प्लीटली ड्राई होने के लिए छोड़ देना है। और जब ये ड्राई हो जाए तब इन्हें एक चटनी जार में डालकर दरदरा पीस देना है। ध्यान रहे आपको हार्डली पाँच से दस सेकंड्स तक ही इसे ग्राइंड करना है। ये कुछ इस तरह के चावल जब टूट कर रेडी हो जाए तब इसे एक बाउल में निकाल कर अलग रख दें। नेक्स्ट स्टेप में एक बाउल लेकर 100 एम एल के करीब इसमें मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल लें। हमें खाने के यूज़ में आने वाला सरसों ऑयल ही लेना है, इस बात का ध्यान रहे। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होती है जो बच्चों के स्काल्प में इन्फेक्शन या फिर रूसी नहीं होने देता है। साथ ही इसकी तासीर जो होती है वो थोड़ी गर्म होती है, इसलिए स्काल्प में ब्लड फ्लो को बढ़ाता है जिससे बाल तेज़ी से बढ़ते हैं। साथ ही बच्चों को जो आमतौर पर सर्दी या ज़ुकाम होने के चांसेस होते हैं वो भी इसे लगाने से कम हो जाते हैं। इसके बाद इसी बाउल में ऐड करें कैस्टर ऑयल यानी कि अरेंडी का तेल। यह ऑयल काफ़ी थिक होता है, इसलिए इसे हमेशा किसी भी ऑयल में मिलाकर ही यूज़ में लें। ये बालों को काला और घना करता है। इसे हमें ज़्यादा नहीं, बस तीन टेबलस्पून के करीब ही इसमें ऐड कर लेना है। लास्ट में इसमें ऐड करें पचास एम एल के करीब नारियल का तेल। नारियल के तेल में विटामिन बी, सी, ई और आयरन होता है जो कि बालों को बढ़ाता है, साथ ही हेयर फॉल को भी रोकता है। अब इस ऑयल को हम हल्का सा डबल बॉयलर मेथड की मदद से गर्म कर लेंगे। पाँच मिनट बाद जब ये गर्म हो जाए तब इसे किसी कांच के कंटेनर में शिफ्ट कर दें। और वीडियो की स्टार्टिंग में हमने जो चावल को हल्का सा ग्राइंड करके रखा था उसे इसमें डाल लें। अब ये ऑयल बनकर रेडी है। इसे आपको बच्चे को नहलाने के बाद बच्चे के सर पे इस तरह से हल्के हाथों से मसाज करना है, जिससे कि ऑयल स्काल्प में सही से पेनिट्रेट हो जाए और अपना काम करना शुरू कर दे। हो सके तो रात को सोने से पहले भी इस तेल से बच्चे के सर पे मसाज करें। ऐसा करने पर यह आपको और भी फास्टर रिजल्ट देगा, साथ ही बच्चा बहुत ही आराम से सो पाएगा। मेक श्योर कि आप इसे बच्चे पर रोज़ाना इस्तेमाल करें और हफ्ते में दो बार से ज़्यादा हेयर वॉश ना करें। साथ ही आप इस ऑयल को बनाकर दो महीनों तक आराम से यूज़ में ले सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो आज ही इस ऑयल को बनाएं और आपको इसके कैसे रिजल्ट मिले ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें आगे से और भी अच्छे अच्छे Videos को देखने के लिए।